हमारा चैनल आपके जीवन को आनंदमय बनाने के लिए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Alibaba और 40 डाकू। अलीबाबा परिवार को बचाने के लिए मर्जीना क्या करे? डाकुओं पर उबला पानी फेंके, उनकी बैरल फूके। लेकिन उसे बेहद हैरत तब हुई जब मर्जीना ने पाया कि वह खुद वापस मुड़कर दूसरी बैरल की ओर चल पड़ी है। कपकपाते हाथों से उसने सिहरते हुए तेल के कुप्पे के लकड़ी के ढक्कन के ऊपर रस्सी से बंधा चमड़े का पट्टा खोल डाला और उसके नीचे झांक कर देखा। छोटे छेद उसे फौरन ही दिख गए और उनका मतलब भी वह एकदम समझ गई। कवर के छेदों से अब ज्यादा रोशनी रिश्ती पाकर एक और मर्दाना आवाज कुप्पे के अंदर से फुसफुसाई, वक्त हो गया क्या? अभी नहीं, मर्जीना उनके सरदार की आवाज में एक बार फिर जवाब में बुदबुदाए। एक एक करके वह बाकी सभी कुप्पों के पास गई और उनके चमड़े के पट्टे उतारकर उसने उनके नीचे झांका। एक एक करके उनमें छिपे लोगों ने हरकत महसूस की और अपना सवाल पूछा। अभी नहीं, वो तब तक जवाब में वापस कहती गई जब तक कि पूरा चक्कर मारकर वह उस आखिरी ड्रम तक नहीं पहुंच गई जो कमरे में बाकी कुप्पों से आगे ही रखा गया था। वह उसी पहली बैरल की बगल में पड़ा था जिससे उसने ठोकर खाई थी। उसके चमड़े की पट्टी उतारने पर उसकी छिपी कोख से कोई फुसफुसाहट नहीं हुई। उसके ऊपर के ढक्कन में कोई सुराख भी न थे। पक्का करने के लिए उसने हल्के से कुप्पे की भारी तली में अपना पंजा दे मारा। जवाब में कोई गिला शिकवा न हुआ। डर के मारे कलेजा लगभग मुंह में लिए बेमन और कमजोरी से लकड़ी का ढक्कन घुमाकर उसने खोल डाला और कुप्पे के खुले पेट से उसे ही वापस घूरते गीले काले तेल से दो चार हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह, उससे राहत की एक गहरी सांस छूटी। अल्लाह का शुक्र है। ख्यालों में खोई मशीनी अंदाज में चलती वह रसोई के चूल्हे तक वापस लौट आए। मेरे मालिक ने इसे पनाह दी, उसने सोचा, इसे तेल का सौदागर मानकर, लेकिन खूनियों का गिरोह घर में घुस आया। किसकी इंतजार में है ये घुसपैठिए? किस इशारे पर ये टूट पड़ेंगे हम पर? हमें मार देंगे, हमारा घर लूट लेंगे। वह चूल्हे के आगे जाकर पसर गई, बेतहाशा सोचती, दसियों सवालों के जवाब ढूंढती। शोरबा उबल कर लगभग पक चुका था, वह उसे घूरने लगी। एक ख्याल उसके मन में बनने लगा, उसे काम तेजी से करना होगा, खामोशी से खोने को बिल्कुल वक्त नहीं था। वो क्या सोच रहा है पा? जोश ने उत्तेजना से पूछा। तनाव उससे अब और बर्दाश्त नहीं हो रहा था। तुम्हें क्या लगता है वह क्या सोच रही है? रोश ने अरेबियन नाइट्स किस्से को रोकते हुए उसे वापस पूछा। वो उन पर उबलता हुआ शोरबा फेंकेगी, जोश भुना भुनाया। इतना थोड़ी है कि उससे सैंतीस आदमी मार दे, ईशा ने जवाब दिया। मूर्ख ही होगी अगर ऐसा करने की कोशिश करेगी। वो और पानी उबाल सकती है, जोश आगे बढ़ा, अपनी सबसे बड़ी हांडी में, और फिर उन सबके ऊपर डाल सकती है। एक बार में तो कर नहीं पाएगी, ईशा ने आपत्ति की। ऐसा तो है नहीं कि जैसे उन सबके लिए चाय के कप भर रही हो केतली से, उनमें से हर एक को कम से कम एक पूरी पतीला चाहिए होगा और एक एक करके देना पड़ेगा।
अगर भट्टी से कुप्पे तक के दो तरफा चक्करों में औसतन एक मिनट भी लगे, रोश ने समझाया, ये मानते हुए कि वह एक बार में इतना उबलता पानी ढो सकती है कि एक ही बार में काम हो जाए, और एक एक करके उन सब पर वह इस बात का एहतियात बरतते हुए उसे उड़ेल पाती है कि खुद उस पर वह बिल्कुल भी न गिरे, तो भी उन सबसे निपटने में उसे आधे घंटे से ऊपर लग ही जाएगा। ये भी मान लिया जाए कि वह कुछ को एकदम मार भी पाती है, तो भी जब उबलता पानी उन पर गिरेगा तो उनमें से कम से कम एक तो दर्द से चीखेगा, तब वह अपनी बढ़त खो देगी, तब वे खतरा भाप जाएंगे, खेल खत्म टीम alibaba का। उसे लकड़ी के कुप्पों को, ईशा ने सुझाव दिया, चारों ओर से झाड़ियों और लकड़ियों से घेर कर सब में एकदम से आग लगा देनी चाहिए, सबको एक साथ जला देना चाहिए और उनके साथ घर भर को भी फूंक डालना चाहिए। जोश ने प्रतिवाद किया, वो ड्रमों के अंदर सिकुड़े, ताप सेकने और धुआं सूंघने के बाद भी चुपचाप बैठे तो नहीं रहेंगे, नहीं, कोई और तरीका सोचना पड़ेगा और उसे तेज तर्रार और लाजवाब भी एक ही बार में होना पड़ेगा। ईरान के पुराने घर लकड़ी के नहीं बने होते थे, रोश ने खुलासा किया, वे मिट्टी की ईंटों से बने होते थे। काशा के अनूठे नमूने, ईरान के अन्य भागों में बने कई पुराने मकानों की तरह आम स्थानीय मिट्टी के बने हैं, तो अगर उसने ऐसा किया तो घर तो नहीं जलेगा उनका। ईरान के कई बड़े पुराने शहरों में फारसी घरों को सजाने का सबसे आम तरीका प्लास्टर था। एक कारण तो इस्तेमाल में लाए जाने वाले सामान का अपेक्षाकृत सस्ता दाम था, जैसे खरिया मिट्टी, सिलखड़ी, जिप्सम, जिसे प्लास्टर में तब्दील करने के लिए अधिक तापमान की जरूरत भी नहीं पड़ती थी। केंद्रीय ईरान जैसी जगहों में जहां लकड़ी अपेक्षाकृत दुर्लभ थी, निर्माण सामग्री चुनने में ये एक महत्वपूर्ण तत्व था। अगर वहां लकड़ी इतनी ही कम थी, जोश ने बात काटी, कि लोग अपने घर बनाने के लिए भी उसका इस्तेमाल नहीं कर पाते थे, तो घर में इतनी कहाँ इकट्ठी होगी कि सैंतीस आदमियों को पूरी तरह जलाया जा सके। एक मुर्दा फूंकने में भी बहुत लकड़ी लग जाती है। कासिम तो अमीर आदमी था, ईशा ने कमजोर तर्क दिया, अगर उसकी रसोई में इतना बड़ा कमरा था कि जमीन पर करीने से कतारों में अड़तीस तेल के बड़े ड्रम रखे जा सकते थे, तो ये भी तो हो सकता है कि उसके घर में लकड़ी का भंडार भी हो। इसके अलावा बैरल भी तो खुद लकड़ी के ही थे, इससे भी कुछ मदद तो मिलनी चाहिए। घर में अगर इतनी लकड़ी जमा की हुई पा भी जाए, जोश ने तुरंत पैतरा बदला, तो भी कितना वक्त लगेगा उसे वो सारी लकड़ी ढोकर लाने में, फिर अड़तीस कुप्पों के पास ले जाकर उस सबको सजाने में, और फिर उन सबको एक साथ जला डालने के लिए अड़तीस जगह एक साथ आग लगाने में। आधे घंटे से कम तो नहीं लगेगा ना। इसके अलावा आग उन तक पहुंच पाए, इससे तो बहुत पहले ही धुएं और गर्मी से उन्हें खटका हो जाएगा, उसे तो जाकर औरों को उठा देना चाहिए। मिलकर वे जल्दी जल्दी पानी उबालकर उन सब पर एक साथ उड़ेल भी सकेंगे। लोगों को जगाने में भी वक्त लगता है, ईशा ने जोर देकर कहा, खासकर अगर सबको चुपचाप एक एक करके उठाना पड़े। तुम्हें पता है तुम्हें उठाने में मुझे कितना वक्त लगता है, फिर उसे सबको सब कुछ समझाना भी पड़ेगा, जिससे खलबली मच सकती है। भगदड़ मचाने के लिए तो एक ही काफी है, चाहे वो किसी भी तरफ का क्यों ना हो, और एक बार गड़बड़ी मच जाए तो बेवकूफ से बेवकूफ डाकू भी सोचेगा कि माजरा क्या है, और मामला जांचने या वहां से भाग निकलने के लिए अपने छिपने की जगह तोड़कर वो बाहर आने की कोशिश करेगा।